Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो आज हम करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का। मैं आप सभी को बताने वाली हूँ SOSE का syllabus stem के लिए, PCM और PCB दोनों के लिए, और ये syllabus रहने वाला है 2024 से 25 के लिए। इसमें मैं आपको exam pattern भी बताऊंगी और syllabus को थोड़ा जो डिटेल है उसमें डिस्कस करेंगे। साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये syllabus जो है ये आपके प्रीवियस ईयर को लेकर ही बनाया गया है।
बात कर लेते हैं सबसे पहले आपके जो आपका PCM है उसके syllabus की बात कर लेते हैं क्लास 11th के लिए। तो PCM के syllabus में आपके देखो फोर सेक्शंस आपके होंगे, ठीक है। आपके चार सेक्शंस आएंगे आपके एग्जाम में। उसमें से आपका पहला सेक्शन मेंटल एबिलिटी का होगा, ठीक है। दूसरा सेक्शन आपका साइंस का होगा, तीसरा आपका मैथमेटिक्स का होगा, या फिर चौथा आपका न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस का होगा, ठीक। तो यहाँ से ये चीज़ें समझ में आ रही है कि चार चीज़ें हमें बहुत अच्छी तरीके से अपनी कवर करनी है। अब वो चार चीज़ें कौन-कौन सी है, जैसा कि मैंने आपको सेक्शंस बताए तो उसके अकॉर्डिंगली आपका syllabus भी डिसाइड हो जाता है। अगर हमें चार सेक्शंस मिल रहे हैं, उसमें मेंटल एबिलिटी भी है, साइंस भी है, मैथ्स भी है, न्यूमेरिकली बेस्ड क्वेश्चंस भी हैं, तो ये सभी चीज़ें हमें करनी पड़ेंगी, ठीक है। अब बात ये करते हैं कि वो करनी कहाँ से है। तो देखो अभी आप क्लास टेंथ में हैं, क्लास टेंथ के लेवल का ही आपसे पूरा पूरा एग्जाम दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपको बीए के लेवल का दे दिया जाएगा या फिर ट्वेल्थ के लेवल का दे दिया जाएगा, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अभी तक आपने वो चीज़ पढ़ी ही नहीं है तो वो नहीं दे सकते। हाँ, इतना ज़रूर है कि वो कंपटीशन को बढ़ाने के लिए आपके जो क्वेश्चंस हैं उनको डिफिकल्ट बनाएंगे, उनकी लैंग्वेज को चेंज करेंगे और कुछ इस तरीके की वैल्यूज़ आपके रखेंगे मैथ्स में, जिससे कि आपको सॉल्व करने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। हो सकता है कि आपका आंसर भी गलत आए, ऐसा भी हो सकता है। मैथ्स में मोस्टली ऐसी चीज़ें होती हैं क्योंकि हमारे पास चार ऑप्शंस होते हैं, उनमें से कोई एक करेक्ट आंसर है, हमें पूरा का पूरा कैलकुलेट करके सब कुछ निकालना होता है, तो उसके लिए प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि आपका मेंटल एबिलिटी जो है वो भी आने वाला है। अब मेंटल एबिलिटी में आपका क्या-क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं तो उसके ऊपर बात कर ली जाए तो mental ability basically reasoning plus maths होता है, यानी कि आपसे रीजनिंग के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जिसमें कि आपके कोडिंग डिकोडिंग, ठीक है, इमेज वाले क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके, और आपका सिंबल्स वाले क्वेश्चंस आ सकते हैं, ब्लड रिलेशन आ सकता है, एंड जितने भी रीजनिंग में जो non verbal and verbal reasoning होती है उसमें जो भी आपके टॉपिक्स होते हैं मोस्टली इंक्लूडेड हैं आपकी मेंटल एबिलिटी के अंदर। और ये लगा लीजिए कि दस क्वेश्चंस अगर इसमें से आ जाते हैं तो दस क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। और यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि आपका जो exam pattern रहने वाला है वो एम बेस्ड रहेगा, यानी कि आपके जो एमसीक्यू हैं वो आने वाले हैं, ऑब्जेक्टिव आपका आने वाला है। चार ऑप्शंस आपको दिए जाएंगे, कोई भी एक करेक्ट है उसको आपको टिक करना है एंड then आगे बढ़ जाना है। अभी तक फिलहाल आपका जो एग्जाम है वो ऑफलाइन है, यानी कि अभी ऐसा कुछ भी नहीं आया है कि एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। मेरे ख्याल से एग्जाम ऑफलाइन ही होगा, आपको पेपर मिलेगा एंड then उसमें आपको करना है अटेम्प्ट, ठीक है। और तीसरी चीज़ आपकी ये है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है। हाँ जी, बिल्कुल ध्यान से सुनिए, जो आपका एग्जाम है एंट्रेंस एग्जाम, उसमें नेगेटिव मार्किंग होगी कितने की, 0.25 की आपकी नेगेटिव मार्किंग जो है वो होने वाली है। तो नेगेटिव मार्किंग का मतलब ये होता है कि अगर आपने चार क्वेश्चन गलत किए हैं तो चार नंबर तो कटेंगे ही, साथ में ऑटोमेटिकली एक नंबर आपका एक्स्ट्रा कट जाएगा। ये होती है नेगेटिव मार्किंग, ठीक है। एक बटे चार की नेगेटिव मार्किंग आपकी रहने वाली है यहाँ से। तो जो भी क्वेश्चन आपको ऐसा है कि डाउट है मुझे, क्या पता मेरा सही होगा या फिर नहीं, तो प्लीज़ उसे मत कीजिएगा। अगर आप करेंगे तो फिर आपके ऑटोमेटिकली काफ़ी सारे नंबर कट जाएंगे और उससे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी। तीस चौथी चीज़ आपकी ये कि जो आपकी ओ एम आर शीट होती है, प्लीज़ उसमें ध्यान से, बिल्कुल ध्यान से उसमें आपको सर्कल्स करने हैं। ए बी सी डी दिया हुआ होता है और सर्कल्स बने हुए होते हैं छोटे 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 छोटे, उनको आपको फिल करना होता है, ठीक है। जो भी करेक्ट आंसर आपको लग रहा है तो प्लीज़ ध्यान से कीजिएगा, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि अगर आपने मान लीजिए ऑप्शन जो ए है वो आपका सही है और आपने बी पे हल्का सा ऐसे टिक लगा दिया, तो O M R reader check करता है पेपर को, इसलिए वो इसको करेक्ट मान जाएगा, ना कि इसको। या फिर अगर आप इसको लगा रहे हैं और इसको भी लगा रहे हैं तो फिर वो इस क्वेश्चन को ही यहाँ से हटा देगा, यानी कि आपके यहाँ से एक नंबर चले जाएंगे, ठीक है, क्लियर। तो एक बारी मैं इसे रब कर लेती हूँ पूरा, हाँ रब कर लेती हूँ, फिर आगे चलते हैं। तो जो मेंटल एबिलिटी है बेसिकली वो मैंने आपको समझा दिया है क्या होती है, ठीक है। और मेंटल एबिलिटी के अंदर मैथ्स के क्वेश्चंस भी आते हैं, लेकिन मैथ्स के क्वेश्चंस इस बार आपके मेंटल एबिलिटी में क्या है, आपके मेंटल एबिलिटी में मैथ्स के क्वेश्चंस बुक में से नहीं आएंगे। यानी कि जो आपकी बुक है एनसीईआरटी है या फिर आपकी जो एकेडमिक ईयर में जितने भी आपके चैप्टर्स लगे हुए हैं उसमें से मैथ्स के क्वेश्चंस नहीं आने वाले हैं। मेंटल एबिलिटी की बात कर रही हूँ, ध्यान रखिएगा, मैथ्स के पोर्शन पे अभी मैं नहीं गई हूँ। मेंटल एबिलिटी का मतलब ये होता है कि हम सोच समझ के जो क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं वो होता है आपके मेंटल एबिलिटी के। ऑब्वियसली अगर आप इसमें PCM ले रहे हैं तो आपको मैथ्स को अच्छे से करना आना चाहिए, इस वजह से आप, आपको रीजनिंग एंड मैथ्स भी दिया जा रहा है और फिर मैथ्स का एक अलग से पोर्शन भी आपको मिलेगा। तो नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा साइंस। जो आपकी साइंस है, साइंस आपकी काफ़ी ज़्यादा नंबर की आने वाली है। साइंस एंड मैथ्स जो है वो इक्वल नंबर की रहेगी PCM में, तो दोनों पर इक्वल ही मेहनत करनी बहुत ज़रूरी है।
और ख़ास तौर पर एक बात बहुत ध्यान से सुन लीजिए कि जो मैथ्स है आपकी, उसकी वजह से काफ़ी सारे बच्चे इस एग्ज़ाम को क्रैक करते करते रह जाते हैं। इसलिए मैथ्स को इस तरीके से आपको करना है कि आपकी मैथ्स बहुत अच्छे से हो जाए। और अगर आपने ये डिसीज़न लिया है कि मुझे PCM लेना है तो ऑब्वियसली आपकी मैथ्स स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, ठीक है। और दूसरी बात, आपके जो मैथ्स है उसकी वजह से ही कॉम्पिटिशन बढ़ता है। आपका जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उसमें भी मैथ्स को ही लेकर काफ़ी ज़्यादा इश्यू रहते हैं, तो इस वजह से आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक। अब बात करते हैं कि साइंस जो है वो आपकी क्लास टेंथ की आएगी। क्लास टेंथ की जो आपकी साइंस है वो आने वाली है। टेंथ क्लास की साइंस के सभी चैप्टर्स आप करेंगे, कोई भी चैप्टर आपको छोड़ना नहीं है। बुक के जितने चैप्टर दिए हुए हैं, चाहे वो पंद्रह है, सोलह है, सत्रह है, अठारह, कितने भी हैं, सभी के सभी चैप्टर्स आपको करने हैं। ऐसा कोई चैप्टर नहीं होना चाहिए जो आप छोड़ दें, क्योंकि हो सकता है कि उस चैप्टर में से क्वेश्चन आ जाए। और ऐसा भी है कि आपके इस साल के जो टेंथ के syllabus है उसमें कुछ चैप्टर डिलीटेड भी होंगे, तो उनको भी आपको करना है अगर आपको SOSE में सिलेक्शन लेना है तो। तो साइंस का भी यहाँ से क्लियर हो गया, हर एक आपको चैप्टर करना है। प्लस में जो इलेवेंथ क्लास की साइंस होती है उसमें से आप फिजिक्स और केमिस्ट्री में से स्टार्टिंग के एक एक चैप्टर पढ़ सकते हैं। थोड़ा यूट्यूब से पढ़ लीजिएगा, आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। और आप जो आपकी एमसीक्यूज सीरीज चलाई जाती है उन्हें देख सकते हैं, उनसे आपको पता चलेगा, क्योंकि एमसीक्यू आने वाले हैं, ठीक है। एमसीक्यू में क्या होता है, एक क्वेश्चन होता है, चार ऑप्शन दिए हुए होते हैं। इससे तो आप मेरे ख्याल से बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे इस चीज़ को। आपने टेंथ में भी इस चीज़ को कहीं ना कहीं देखा है। अपने बीस नंबर के जब आपके क्वेश्चन आते हैं स्टार्टिंग में पेपर में, वो एमसीक्यू ही आते हैं, है ना। तो यही सारी चीज़ यहाँ से हो जाएगी। और एक चीज़ बहुत ध्यान से सुनिए, क्लास टेंथ में अभी आप हैं, क्लास इलेवेंथ में आपको सिलेक्शन चाहिए, तो आपको यहाँ पे पढ़ना ही क्या है, अपने सब्जेक्ट्स को ही आपको टाइम देना है। तो कोई भी बच्चा ये ना कहे कि मैम हमारे पास टाइम नहीं होता, हम नहीं कर पाएंगे, हमसे कैसे होगा, या फिर अलग-अलग आप स्ट्रेटेजीज पूछते हैं। अच्छी बात है स्ट्रेटेजी पूछना, लेकिन स्ट्रेटेजी भी वहीं पर फॉलो होगी जब आप अपने मन में ठान लेंगे कि हाँ हमें ये चीज़ करनी है। दूसरी बात ये आ जाती है कि जब आपके खुद के सब्जेक्ट्स में से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो फिर आप उन सब्जेक्ट्स को अच्छे तरीके से पढ़ेंगे ना, क्योंकि इससे आपका टाइम वेस्ट तो हो नहीं रहा है। क्लास टेंथ के बोर्ड्स में भी ये काम आएगा और SOSE में भी काम आएगा, तो क्यों ना इनको इतने अच्छे से पक्का कर लिया जाए कि हमारा जो सिलेक्शन है उसे कोई ना रोक सके, ठीक है। और फिर बोर्ड में भी अच्छे नंबर आएंगे आपके, तो एक बोर्ड में भी अच्छे नंबर लाना अच्छी बात होती है ना, क्योंकि टेंथ की जो मार्कशीट है आपकी वो हर जगह जुड़ती है, because उसमें डेट ऑफ बर्थ होती है, इस वजह से, ठीक है।
तो इसीलिए हमें अच्छा स्कोर करना है और अच्छा स्कोर करने के लिए अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट आपकी जो मैथ्स है, मैथ्स मैंने आपको बताया है मैथ्स हार्ड आती है, डिफिकल्ट आती है, इसीलिए मैथ्स को अच्छे से करके जाएं, ठीक है। पिछले साल का भी जो पेपर था उसमें मैथ्स जो थी वो ज़्यादा डिफिकल्ट थी, तो मैथ्स को अच्छे से करना है। सभी अपने क्लास टेंथ के चैप्टर्स आपको करने हैं, ठीक है, टेंथ के चैप्टर्स करने हैं, प्लस में आपको कुछ चैप्टर्स जो हैं वो इलेवंथ के भी करने हैं। भाई यहाँ पे जो SOSE है वो बहुत चालाकी दिखाता है और वो आपसे इलेवंथ के क्वेश्चंस भी देके पूछ सकता है कि मतलब कुछ सिमिलर होते हैं, वो आपके ही स्टैंडर्ड के होते हैं, लेकिन उनकी जो लेवल होता है वो थोड़ा बढ़ा दिया जाता है। मतलब ऐसे क्वेश्चंस देगा जो आपने कहीं ना कहीं वो टॉपिक आपने किया हुआ है, लेकिन उनके जो लेवल होगा क्वेश्चंस का वो काफ़ी बढ़ा हुआ होगा। इस वजह से डरा नहीं रही हूँ, समझा रही हूँ, सतर्क कर रही हूँ कि अपने मैथ्स को अच्छा कीजिए। मैथ्स के बाद आपका नेक्स्ट आता है न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस। तो PCM में आपका नई चीज़ आने वाली है न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस। पिछले साल भी आई थी, इस साल भी आई, कुछ न्यूमेरिकल्स आपसे दे दिए जाएंगे, उनके ऊपर क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस आप समझते ही होंगे, तो ये भी आपको करने हैं। ये आपको कहीं आ, किसी एकेडमिक बुक में नहीं मिलेगा, लेकिन आपको अपने लेवल का करना है, हायर लेवल का नहीं करना है। चलिए यहाँ से PCM की तो बात पक्की हो गई। अब PCB की बात कर ली जाए तो PCB की क्लास इलेवेंथ की जो syllabus है वो देख लेते हैं। सबसे पहले आपका मेंटल एबिलिटी जो है वो जोड़ा है यहाँ पे। मेंटल एबिलिटी जो है मैंने आपको बता दिया है कि मेंटल एबिलिटी में होता क्या है, मैथ्स और जो आपकी रीजनिंग है वो होती है। रीजनिंग में non verbal reasoning, verbal reasoning दोनों करनी है आपको। उसमें कोडिंग डिकोडिंग इमेज वाले क्वेश्चंस आते हैं, ब्लड रिलेशन, परसेंटेज एंड आपके और भी अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे इस तरीके से शेप वाला भी आता है ट्राइंगल में, मेरे को नाम याद नहीं आ रहा है कि यहाँ पे कुछ नंबर है, यहाँ पे कुछ नंबर है। चाहे तो ये दोनों नंबर आपस में मल्टीप्लाई करके ये वाला नंबर निकलेगा, या फिर इन दोनों को जो ये और ये है इन दोनों को प्लस करके आपका ये वाला नंबर निकलेगा। इस तरीके से भी क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। इसका नाम अगर किसी को पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकता है। तो ये हो गया मेंटल एबिलिटी। आगे चलो, अब भाई जब आप PCB लोगे तो PCB लोगे तो इसमें कहीं पे भी मैथ्स स्टैंड करता है? नहीं करता। जब मैथ्स इसमें है ही नहीं तो फिर आपसे मैथ्स के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि मैथ्स के क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे तो आपका पेपर इजी है। इजी पेपर आपका भी नहीं है, पेपर में आपको मेहनत करनी है, अपनी मेहनत करोगे तभी आएगा नंबर। तो इसीलिए केमिस्ट्री जो है क्लास टेंथ की केमिस्ट्री, क्लास टेंथ की केमिस्ट्री अच्छे से कर डालो, बहुत अच्छे से। मतलब ये जो साइंस है ना टेंथ की, उसको तो बिल्कुल अच्छे से कर ही लेना है। और इलेवेंथ क्लास का भी जो केमिस्ट्री है उसका एक दो चैप्टर पढ़ लेना, स्टार्टिंग का पढ़ लेना, एक दो चैप्टर, उसमें से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और हर चैप्टर करना है केमिस्ट्री का, कोई भी ऐसा चैप्टर ना हो जो आप छोड़ रहे हैं, ठीक है। कुछ कुछ वीडियोज़ मैंने बनाई हुई हैं, क्लासेस आपकी ली हुई हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए, तो उन्हें जाके देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है वो प्रोवाइड करूँगी, उसमें मैंने एक बच्चे का इंटरव्यू भी लिया था, उसका एक्सपीरियंस हमें जानने को मिलेगा उस वीडियो से, तो उसे भी जाके देखिए, आपके लिए हेल्पफुल है। PCB में उसका सिलेक्शन हुआ था, उसने कैसे तैयारी की, कहाँ तक तैयारी की, वो आपको मोटिवेट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से करेगा। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी थी उसकी वीडियो, उसे आप जाके ज़रूर देखें, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो बायोलॉजी है, बायोलॉजी भी आपको बहुत अच्छे से करनी है। बायोलॉजी तो ये समझ लो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छे से करनी है, क्योंकि जब आप PCB ले रहे हैं तो उसमें आपका बायोलॉजी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर आपको बायोलॉजी अच्छे से आती है which means आपकी PCB बहुत अच्छे से निकल जाएगी, ठीक है। तो बायोलॉजी को बहुत अच्छे से करो, क्लास टेंथ के चैप्टर्स करो, क्लास इलेवंथ के भी स्टार्टिंग के दो तीन चैप्टर कर लो, और टेंथ के तो पूरे ही चैप्टर आपको बायोलॉजी के करने हैं, कोई भी चैप्टर स्किप नहीं करोगे, बिल्कुल भी नहीं। उसके बाद नेक्स्ट जो है फिजिक्स। फिजिक्स भाई थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है बट करना तो सभी है। तो फिजिक्स के भी वही सिमिलर सारे सब जो चैप्टर्स है वो आपको करने हैं, साइंस के सारे के सारे। टेंथ क्लास की आप ये समझ लो पूरी बुक आपको करनी है साइंस की, प्लस में इलेवेंथ क्लास की जो बुक्स होती हैं physics and chemistry and biology की, उनमें से भी स्टार्टिंग के एक दो चैप्टर कर लो, सही रहेगा। तो यहाँ पे आपका syllabus कंप्लीट हो जाता है। I hope आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। अगर लगी हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स में, एंड जल्दी से कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। कोई भी दिक्कत है तो भी कमेंट करके फटाफट से बताओ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को बिल्कुल चेक करना नहीं भूलना है। और अगर आप अभी नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में जो बेल आइकन है उसे करें प्रेस, जिससे कि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम आती रहे। एंड Telegram group की जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगी, तो प्लीज़ उसे भी जाके ज़रूर चेक करें और ज्वाइन कर लें, आपके लिए ही बेनिफिट रहने वाला है। तो मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching this video, stay tuned.